प्रत्येक जीव भगवान का अंश है। अंशो नाना व्यपदेशात। ममैवांशो जीवलोके जीवभूत सनातन गीता। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि रामायण। प्रधान पुरुषेश्वरात। अर्थात जीव भगवान का अंश है और अंश अपने अंशी को नेचुरल चाहता है, नेचुरल। हम आनंद के अंश हैं, इसलिए बिना किसी के सिखाए पढ़ाए ही नेचुरल आनंद चाहते हैं, चाहेंगे और कुछ चाह ही नहीं सकते। और आनंद भी कैसा चाहते हैं? आनंद तो हम लोगों को रोज मिलता है। अरे कितना हँसते रहते हैं हम लोग। भूख लगी है, रसगुल्ला मिला, आ मज़ा आ गया। ये मज़ा, आनंद, रस, ये तो रोज मिला करता है हम लोगों को। मम्मी को चिपटाया, मज़ा आ गया। अमुक चीज़ देखा, मज़ा आ गया। अमुक चीज़ सूंघा। ये जो आनंद मिलता है आपको, ये क्या है? ये धोखा है, बहुत बड़ा धोखा। अगर किसी एक चीज़ में भी आनंद होता तो पहली बात ये कि वो सदा रहता। एक ऐसा आनंद है। कल रसगुल्ला खाया था तो आनंद मिला, अब छह घंटे बाद फिर भूख उसी की लगी। अरे कल वाले रसगुल्ले में जो आनंद मिला उसका ध्यान करो ना। अजी ध्यान करने से काम थोड़े चलता है और फिर से खाना पड़ेगा उसको, उसी मम्मी को फिर चिपटाना पड़ेगा। ये क्या बीमारी है? और वो भी किसी माँ का बच्चा खो गया है, चार दिन बाद मिला, माँ बहुत व्याकुलता से ज़ोर से चिपटाया, दोबारा उससे धीरे, तेबारा उससे धीरे, चौथी बार जाओ बेटा खेलो। क्यों जी, जैसे पहली बार आनंद मिला था वो चौथी बार क्यों नहीं मिला?
जाओ खेलो। और फिर भी वो चिपटता है बेटा तो झापड़ लगाती है। अरे रे रे रे, क्या हो गया? हाँ जी, होता तो ऐसे ही है, पता नहीं क्या है, क्या बीमारी है। सोचा नहीं। अजी क्या सोचे, टाइम नहीं है हमारे पास। क्या करने के लिए टाइम नहीं है? आनंद पाने के लिए। तो आनंद है कहा, पहले समझ लो। बिना समझे आनंद के पीछे भाग रहे हो। ये जो तुम एक लाख एक करोड़ के पीछे भाग रहे हो, तुम्हारे मोहल्ले में हैं लोग एक करोड़, दो करोड़ वाले, उनसे पूछो, मिलो, क्यों भाई तुम्हारा क्या हाल है? वो अरबपति कहता है, साहब, नींद आती नहीं, गोली खाता हूँ तो नींद आती है। अजी हमारे यहाँ तो भिखमंगे फुटपाथ पर खर्राटे में सोते हैं, तुमको नींद नहीं आती, खरबपति हो करके। हाँ। तो जिस जगह पर तुम जाना चाहते हो, पहले इंक्वायरी कर लो, उस जगह में आनंद है। नहीं। सुनते हैं कहीं स्वर्ग है। स्वर्ग, बड़ा नाम है स्वर्ग का। हम लोग अपने माँ बाप के मरने पर चिट्ठी लिखते हैं, स्वर्गवास हो गया। पूज्य पिताजी, स्वर्गवासी। और वेद क्या कहता है? वो भी समझ लो। वेद कहता है पुण्य जितो लोकाक्षीयते। वो क्षणभंगुर है स्वर्ग। छांदोग्योपनिषद। आठवें प्रपाठक के पहले खंड का छठवां मंत्र। स्वर्ग में भी सुख नहीं है। इतना डिटेल में मुंडकोपनिषद कहता है, प्लवा हेते अदृढ़ यज्ञ रूपा। पहले मुंडक के दूसरे खंड का सातवां मंत्र। अविद्या मंत्रे वर्तमाना स्वयं धीरा पंडितम मन्यमाना जंघन्यमाना पर्यंत मूढ़ा अंधे नैव नियमाना यथांधा। पहले मुंडक के दूसरे खंड का आठवां मंत्र। अविद्यायाम बहुधा वर्तमाना स्वयं कृतार्था इत्यभिमन्यन्ति बाला यत् कर्मिणो न प्रवेदयन्ति रागा तेनातुरा क्षीण लोका च्वंते पहले मुंडक के दूसरे खंड का नौवा मंत्र। इष्टापूर्तम मन्यमाना वरिष्ठम नान्यक्षयो वेदयंते प्रमूढ़ा। नाकस्य पृष्ठे ते सुकृते अनुभूत्वम लोकम हीनतरम वाविशंति मुंडकोपनिषद। पहले मुंडक के दूसरे खंड का दसवां मंत्र। ये सारे मंत्र क्या कह रहे हैं? वो घोर मूर्ख है जो स्वर्ग जाता है या स्वर्ग के लिए प्रयत्न करता है। प्रमूढ़ा वेद कह रहा है, घोर मूर्ख। क्यों? ते तम भुक्त्वा स्वर्गलोकम विशालम क्षीणे पुण्य मर्तलोकम विशंति। वेद कह रहा है हीनतरम वा विशंति। और गीता भी कह रही है कि कुछ दिन के लिए स्वर्ग मिलता है, उसके बाद वो कुकर सूकर कीट पतंग योनियों में पटक दिया जाता है। कितना दुख होगा। सोचो, हमारे संसार में जो बड़े बड़े ऑफिसर होते हैं और उस अहंकार में तमाम अपराध कर जाते हैं, जब रिटायर होते हैं तो उनको कोई चपरासी भी नहीं पूछता। एक कोने पड़े रहते हैं, प्राइम मिनिस्टर तक। और फिर कुत्ते बिल्ली गधे के योनियों में डाल दिया जाए तो क्या गति होगी? दुखो दरकास्तमो निष्ठा क्षुद्रानंदा सुचार पिता भागवत। परिणाम में दुख, वर्तमान में भी दुख, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य सब है स्वर्ग में, जैसे यहाँ पर है। और वहाँ भी एक से एक ऊँचा स्वर्ग है, ग्यारह कोटि है। संसार का सबसे अधिक सुखी व्यक्ति जो हो, उससे हज़ारों गुना अधिक सुखी एक मानव गंधर्व के लोक का व्यक्ति है, उससे हज़ारों गुना एक देव गंधर्व के लोक का सुखी है, उससे हज़ारों गुना पितृलोक का सुखी है, उससे हज़ारों गुना आजानत देव का सुखी है, उससे अधिक गुना कर्म देव का, उससे अधिक देव का, उससे अधिक इंद्र का, उससे अधिक बृहस्पति का, उससे अधिक प्रजापति का, उससे अधिक ब्रह्मलोक का, सबसे बड़ा सुख ब्रह्मलोक में। लेकिन आब्रह्म भुवनालोका पुनरावर्तनोर्जुन। गीता आठवें अध्याय का सोलहवां श्लोक। वो चार दिन के लिए ब्रह्मलोक गया, सुख भोगा पुण्य का और फल समाप्त, फिर चलाया मृत्युलोक में। जैसे आपने बैंक में दस लाख जमा कर दिया, अब अनाप शनाप आप खर्च कर रहे हैं ताजमहल होटल में जाकर। जब वो साल भर में खत्म हो गया तो फिर आप बैंक के पास गए तो बैंक वाला पूछता है, कैसे आए?
अरे वो आते थे ना हर महीने। अरे वो तो खत्म हो गया। आउट, इनको बाहर निकालो भाई, कोई पागल आदमी है। ऐसा स्वर्ग है। स्वर्ग स्वल्प अंत दुखदाई। कर्मणाम परिणामित्वादा विरिंचाद मंगलम। तो स्वर्ग में भी सुख नहीं, मृत्युलोक में तो हम देख ही रहे हैं। तो सुख कहाँ है? आनंद में, यानी भगवान में। तो चूँकि हम आनंद ही चाहते हैं, इसका मतलब हम भगवान को ही चाहते हैं, सिद्ध हो गया। हम और कुछ चाहते ही नहीं, आनंद चाहते हैं। अब आनंद का नाम ही भगवान है तो हम भगवान को चाहते हैं। किंतु अनंत जन्म बीत गए, आनंद का लवलेश भी नहीं मिला। हर जगह एक हाल है, ध्यान दो। जो हाल चपरासी का, वही हाल उसके ऑफिसर का। जैसे गाय को हरी घास मिल गई हाँ मज़ा आ गया। आपको हलवा पूड़ी मिल गई हाँ आज तो खाने में मज़ा आ गया। दोनों का सुख बराबर है। देखने का अंतर है। एक गरीब को आज नई साइकिल मिली, ओ, अकड़ के चलता है साइकिल के ऊपर। और एक को कार मिली, और भी अकड़ के चलता है कार पर। सुख बराबर है, देखने का अंतर है, और वो सुख घटता जाता है, फिर समाप्त हो जाता है। अरे आप लोग घर में देखते नहीं, स्त्री पति बाप बेटे में क्या होता है? एक समय ऐसा आता है बहुत प्यार, एक समय कम, एक समय और कम, एक समय उसको देखने की इच्छा नहीं, स्त्री पति में बोलचाल बंद। तो संसार में कहीं भी सुख नहीं है, ब्रह्मलोक तक केवल भगवान ही आनंद है, उनको प्राप्त करके ही आनंदमय हो सकता है। वो कैसे मिलेंगे? एक प्रश्न रह गया।